यूजीआर जो है प्रोटेक्टेड एरिया होता है, उसके अंदर कभी भी बिना परमिशन के ऐसे घुस नहीं सकते हैं। 200-250 लोग अगर बिना परमिशन के ज़बरदस्ती दरवाज़ा धक्का दे के, गार्ड्स को धक्का दे के घुस गए तो दैट इज़ नॉट राइट. और वहाँ पे पानी, पीने के पानी की सप्लाई होती है, ये बहुत ही डेलिकेट इंस्टॉलेशन होती है। वहाँ पर जाना था तो हमें बता देते, हम लोगों की किसी ड्यूटी लगा देते, हम दिखा देते। उनको जाके हंगामा करना था, वो हंगामा किया। और मैं आपका धन्यवाद देना चाहता हूँ कि जो मैंने ट्वीट किया था उसका संज्ञान आप लोगों ने लिया, तो उसकी वजह से वो ज़्यादा वो गड़बड़ नहीं कर पाए।
मेरा विजिट था, मैं वहां का सांसद हूं। वो जो यूजीआर बना हुआ है वो हमारे केंद्र के पैसे से ला करके बनवाया हूं। वहां पे मैं ये चेक करने गया था कि यहाँ की व्यवस्था में क्या हो रहा है, जो कि एक सांसद का अधिकार है। जब मैं वहां गया हूं तो मैंने सिर्फ इतना दिखाया कि जो बोर्ड लगा हुआ था, इन्होंने चोरी से जो उसका उद्घाटन किया, न हमारे जल संसाधन मंत्री को बुलाया, न तो लोकल सांसद को बुलाया मुझे, न तो लोकल विधायक को बुलाया, और ये चोरी से आकर के एक बोर्ड लगा के चले गए। हमने कल सिर्फ वो बोर्ड पढ़ाया है लोगों को कि देखिए बोर्ड पे क्या लिखा है। वहां के अधिकारियों को हमने फोन कर दिया था। मेरी मीटिंग Official विजिट थी। हमने सीईओ जल बोर्ड को भी बात किया, उन्होंने कहा कि हाँ भाई साहब मैं वो लगाया है ड्यूटी, वो कहाँ चला गया। ये अरविंद केजरीवाल की सरकार ने अधिकारियों को धमका के वहां से भेज दिया, सिर्फ एक जेई खड़ा था। ऐसी स्थिति में इस प्रकार की गलत जानकारी देना, मुझे तो ऐसा लग रहा है कि ये लोग कुछ पानी से छेड़छाड़ न करें। ये सिर्फ भारतीय जनता पार्टी को आरोप लगाने के लिए और मनोज तिवारी पे कुछ भी आरोप प्रत्यारोप करने के लिए इस कदर गिर सकते हैं। क्या एक सांसद को अपने क्षेत्र के किसी संस्थान का, जहां सांसद ने ही पैसा लाया हो, उसको हमको विजिट करने का अधिकार नहीं है? पुलिस को खुद मैं जा रहा हूं कहने कि इसमें उच्च स्तरीय जांच होनी चाहिए, और अगर मंत्री हो कि ये ऐसा झूठ फैला सकते हैं तो ये कोई भी साजिश कर सकते हैं दिल्ली के साथ, ये दिल्ली के लोगों के पानी के साथ कुछ भी खिलवाड़ कर सकते हैं BJP पे आरोप लगाने के लिए, क्योंकि इनकी जो सच्चाई थी वो दुनिया के सामने आ गई है कि काम किसी और का और चेहरा चमका रहे अरविंद केजरीवाल जी अपना।